Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, कब से Start होगी ayush और वेटनरी की Counseling, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। डबल ए ट्रिपल सी द्वारा एक नोटिस भी जारी किया गया है, तो उस नोटिस में क्या है उस नोटिस के बारे में भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको इस साल के लिए ayush और वेटनरी के लिए एक्सपेक्टेड Cutoff क्या रह सकती है इसके बारे में भी बताऊँगा। तो सबसे पहले एक बार हम नोटिस के बारे में देख लेते हैं कि डबल ए ट्रिपल सी ने क्या नोटिस दिया है। तो ayush की जो all india quota के लिए Counseling करवाई जाती है वो double A triple C dot G O V dot in की वेबसाइट पर कंडक्ट करवाई जाती है। ये 15% ऑल इंडिया के लिए कंडक्ट होती है। 85% state quota के लिए government की कंडीशन में सभी स्टेट अपने कंसर्न्ड स्टेट की Counseling करवाते हैं। इसमें state quota के private में जो आयुर्वेद कॉलेज हैं उनमें 15% कोटा भी रहता है। उनमें भी हर एक स्टेट के कैंडिडेट दूसरे स्टेट में admission ले सकते हैं। ये कोटा सभी स्टेट्स में है, यानी कि किसी भी स्टेट में अगर आपको वहां के 15% ऑल इंडिया seat पर admission लेना है तो उस कंसर्न्ड स्टेट की वेबसाइट पर जाकर के आपको वहां से Counseling करवानी होगी और वहां से private कॉलेजेस के लिए admission लेना होगा। लेकिन government कॉलेज के लिए डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पर आपको यहाँ पर admission लेना है, Counseling करवानी है। तो एक बार हम नोटिस देख लेते हैं इसका। तो इसका नोटिस पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए दिया गया है। जो पीडब्ल्यूडी दिव्यांग कैंडिडेट हैं, अगर वो डबल ए ट्रिपल सी की Counseling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वो सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। जो MCC का नोटिस दिया गया है उसमें सेंटर्स दिए गए हैं, उन सेंटर्स पर वो सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। MCC का नोटिस आपने देख ही लिया होगा। MBBS की Counseling के लिए जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट सर्टिफिकेट के लिए सेंटर्स हैं वहां से ही इन कैंडिडेट्स के सर्टिफिकेट बनेंगे और जिन्होंने MBBS के लिए सर्टिफिकेट बनवा रखा है वही सर्टिफिकेट यहाँ आपका काम दे देगा इसकी Counseling के लिए। अब देखते हैं यहाँ पर कि इसकी Counseling कब से Start हो सकती है। तो मैं आपको बता दूं कि डबल ए ट्रिपल सी यानी ayush की Counseling जो ऑल इंडिया की MBBS, bds, BSc Nursing की जो Counseling होती है उस Counseling के थर्ड राउंड Start होने पर इसकी Counseling Start हो जाती है। यानी कि इसकी जो Counseling की एक्सपेक्टेड डेट है वो 25 सितंबर 24 है, यानी कि 25 सितंबर के नियर बाई, या तो 2-4 दिन पहले हो सकता है या 2-4 दिन बाद हो सकता है, इसकी Counseling Start होने की पॉसिबिलिटी है। तो ऑल इंडिया के MBBS, bds का थर्ड राउंड Start होगा तभी ayush का first round Start होता है। तो ये 25 सितंबर 24 से Start होने की इसकी पॉसिबिलिटी है। अब बात करते हैं वेटनरी की। तो वेटनरी के लिए 15% के लिए जो Counseling करवाई जाती है all india quota के लिए, उसकी वेबसाइट है V C I dot admissions dot nic dot in इसकी वेबसाइट पर ये Counseling कंडक्ट होती है। 15 परसेंट all india quota के लिए चार राउंड कंडक्ट करवाए जाते हैं और इसकी जो Counseling Start होने की पॉसिबिलिटी है वो 15 अक्टूबर 2024 तक है। देखो जो इसमें ऑल इंडिया की MBBS, bds और BSc Nursing की जो Counseling MCC द्वारा करवाई जाती है उसमें ढाई महीने का टाइम लिया जाता है, यानी कि दो महीने पंद्रह दिन का टाइम लिया जाता है इस Counseling में। और डबल ए ट्रिपल सी की जो ayush की Counseling करवाई जाती है उसमें भी इतना ही टाइम लिया जाता है, हो सकता है उसमें दो महीने दस दिन में कंप्लीट हो जाए। लेकिन जो वेटनरी की Counseling होती है वो वेटनरी की Counseling एक महीने में कंप्लीट हो जाती है, इसलिए वेटनरी की Counseling थोड़ी लेट होती है और ये 15 अक्टूबर 24 से Start होने की पॉसिबिलिटी है। अब मैं आपको यहाँ पर एक्सपेक्टेड Cutoff बता देता हूं इन कोर्सेज के लिए। लास्ट राउंड की मैं आपको Cutoff बताता हूं। लास्ट राउंड ayush के लिए कभी-कभी स्पेशल राउंड भी होता है, नहीं तो स्ट्रे तो होता ही है, लेकिन वेटनरी के लिए अभी तक देखा है कि यहाँ स्ट्रे तक ही कंप्लीट हो जाती हैं सीटें यहाँ पर। अब मैं बीएमएस की बात करें तो first round, sorry last round UR category 580 last cut off रह सकती है स्ट्रे या फिर स्पेशल स्ट्रे में। EWS 575, OBC 578, SC 470, ST 400। bhms homeopathy की बात करें तो यूआर 475 लास्ट Cutoff रह सकती है, EWS 460, OBC 470, SC 385 और एसटी 300 Cutoff रह सकती है bhms के लिए। वेटनरी government की बात करें हम तो वेटनरी government यूआर कैटेगरी की 555, EWS 505, OBC 540, SC 470, ST 435। अभी वेटनरी में all india quota में पाँच private कॉलेज भी हैं जिनकी fees पाँच से छह लाख के बीच में ट्यूशन fees है, तो वो कॉलेज भी प्रिफेर कर सकते हैं कैंडिडेट। ये private वेटनरी कॉलेज हैं, इनमें government सीट्स हैं, तो इनकी fees मैंने आपको बता दी मैनेजमेंट कोटा की। और वेटनरी private के लिए जो Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है वो यूआर 410, EWS 270, OBC 320, SC 265 और एसटी 240 Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है। तो इस प्रकार से ये Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है इन कोर्सेज के लिए, बीएमएस, bhms, वेटनरी कोर्सेज के लिए। अब आप अगर Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, क्योंकि ये Counseling Start होगी अभी MCC की 14 से हो रही है, बीएमएस के ayush की मैंने आपको बताया 25 सितंबर से होने की पॉसिबिलिटी है और वेटनरी की 15 अक्टूबर से होने की पॉसिबिलिटी है। तो इसमें अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो MCC, स्टेट, AYUSH वेटनरी इन सब के लिए हमारी बुक अवेलेबल है। यानी कि MCC ऑल इंडिया 15% कोटा के लिए अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो उसमें राउंड वाइज Cutoff, उसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, बॉन्ड क्या है, 04 साल की इसकी प्रीवियस ईयर की Cutoff दी गई है, जिससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि आपको कहां पर कॉलेज मिल सकती है इसमें। और इसके बाद में फ्लो चार्ट से इसमें समझाया गया है कि किस प्रकार से आपने Counselling के प्रोसेस को आगे फॉलो करना है। अब स्टेट की Counselling में भी ये सारी फैसिलिटी हर एक स्टेट के बारे में सब कुछ समझाया गया है और डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, AYUSH और वेटनरी की Counselling के बारे में भी इस बुक में समझाया गया है। इस बुक को हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट है W W W dot Chopra education dot in से भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे और जैसे भी Counselling की अपडेट रहेगी इस चैनल पर आपको Counselling की अपडेट मिलती रहेगी। ये चैनल आप सब्सक्राइब करके रखें, जैसे ही कोई इंफॉर्मेशन मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।